Hi everyone, this is Robin और मैं welcome करता हूं आप सभी को इस प्लेटफॉर्म पे। तो देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन आपके लिए होने वाला है क्योंकि मैं यहाँ पर बात करूँगा Indian Biodiversity से जुड़े हुए कुछ फैक्ट्स की। ये फैक्ट्स इसलिए इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आपके एग्ज़ाम में, चाहे वो रेलवे का एग्ज़ाम हो या फिर आपका ssc का एग्ज़ाम हो, स्टेट पीसीएस का एग्ज़ाम हो, बायोडाइवर्सिटी के फैक्चुअल बेस्ड क्वेश्चंस आपसे हर बार हर जगह पर पूछे जाते रहे हैं। तो उन्हीं कुछ फैक्चुअल डिटेल्स के साथ अपने सेशन को स्टार्ट करूंगा। ये कुछ मेरे बारे में जानकारी, my name is robin. तो चलिए हम अपने सेशन को स्टार्ट करेंगे। तो पहला फैक्ट अगर मैं आपसे बात करूं कि भारत ही एक ऐसा लौता कंट्री है जहां पर आपको एशियाटिक लायंस मिलते हैं, एशियाटिक लायंस मिलते हैं और उसके साथ साथ आपको नेटिव इंडिजीनियस पॉपुलेशंस के रूप में बंगाल टाइगर्स भी मिलते हैं। और कोई ऐसा देश नहीं है विश्व में जहां पर आप नेटिव स्पीशीज़ के रूप में यानी कि नेटिव पॉपुलेशंस के रूप में इन दोनों को अपनी कंट्री के अंदर पाते हैं। So India is the only country जहां पर आप नेटिव पॉपुलेशंस के रूप में बोथ टाइगर एंड लायंस को पाते हैं, जिसमें टाइगर्स आपके बंगाल टाइगर्स हैं और लायंस आपके क्या हैं, एशियाटिक लायंस हैं। सेकंड मैं बात करूं कि इंडिया एक लौती ऐसी रिचेस्ट कंट्री है इन टर्म्स ऑफ बायोडाइवर्सिटी, जहां पर आपको स्नो क्लैड माउंटेन्स भी मिलेंगे, उसके साथ आपको ड्राई डेजर्ट भी मिलेंगे एंड आपको फ्रॉम लश ग्रीन फॉरेस्ट से आपको कोरल रीफ्स तक देखने के लिए मिलते हैं। यानी कि अगर मैं बात करूं कि दुनिया का सिर्फ 2% हम क्या है, लैंड मास हैं, लेकिन हम होम हैं 8% ऑफ द वर्ल्ड बायोडाइवर्सिटी। तो इस चीज़ को याद रखना है कि फैक्चुअल डिटेल्स में अगर आपसे पूछा जाए कि पूरे विश्व का बायोडाइवर्सिटी परसेंटेज इंडिया के अंदर कितना है, तो ये होगा आपका 8%। इसके साथ मैं बात करूं कि हमारे यहाँ पर जो क्लाइमेटिक रीजन्स हैं वो बहुत ही वेरिंग तरीके पर हैं, अलग-अलग वेरिड क्लाइमेट रीजन्स मिलते हैं, जिसके साथ ही आपको ये पता चलता है कि आपके यहाँ पर बहुत सारी वैरायटी ऑफ प्लांट्स हैं। और इसी फैक्ट से मैं आपसे बोल सकता हूँ कि अमंग प्लांट्स जो 33% है पूरे वर्ल्ड का, वो आपका है एंडेमिक टू इंडिया। अब एंडेमिक टू इंडिया का अर्थ होता है कि अगर मैं इस परसेंटेज की बात कर रहा हूँ तो इस परसेंटेज को आप ये मान सकते हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ भारत में पाया जाता है। मतलब प्लांट्स के अंदर 33% जो स्पीशीज़ आपके पाए जाते हैं भारत में, वो क्या है, एंडेमिक है, यानी कि सिर्फ ये आपके भारत में पाए जाते हैं। नेक्स्ट मैं बात करूंगा आपसे मैंग्रोव्स की। तो देखिए, मैंग्रोव फॉरेस्ट भारत में एक यूनिक बहुत ही है। इसके साथ साथ ये highest number of species of plants and animal को भी कंसिस्ट करते हैं अपने अंदर। जैसे कि आप Sundarban of India and Bangladesh की बात करते हैं, ये अकेला एक लार्जेस्ट मैंग्रोव फॉरेस्ट है वर्ल्ड में, जिसके अंदर आपके रॉयल बंगाल टाइगर्स भी आते हैं। तो मैंग्रोव्स जो इंडिया के अंदर आता है वो कितना परसेंटेज लेता है, 3% of the world entire mangrove vegetation को कंसिस्ट करता है। तो याद रखेंगे, on the basis of the world calculation 3% of the entire mangrove vegetation आपका इंडिया के अंदर आता है।
नेक्स्ट मैं बात करूंगा आपसे मेगा डाइवर्स कंट्रीज़। अगर मैं इसमें इंडिया को कैलकुलेट करना चाहूँ तो इसमें भारत बहुत ही अच्छे तरीके से फिट होता है। यानी कि मेगा डाइवर्सिटी कंट्रीज़ वो होती हैं जहाँ पर मेजॉरिटी ऑफ अर्थ स्पीशीज़ या फिर आप ये माने कि एक्सट्रीमली बायोडाइवर्स कंसिडर्ड पॉपुलेशन आप स्पीशीज की देख पाते हैं। अब इंडिया को अगर इसमें इस कंटेक्स्ट में फिट करने की कोशिश करूंगा तो मैं कह पाऊंगा कि India is one of the 17 mega diverse countries जो कि विश्व की हैं। उसके साथ 35 बायोडाइवर्सिटी जो कि पूरे विश्व में पाई जाती हैं, उसमें से 4 बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स आपके इंडिया में हैं। अब इन चारों बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स में आपके कौन-कौन से हैं? आपका हिमालय है, उसके बाद आपका वेस्टर्न घाट्स है, वेस्टर्न घाट्स के बाद आपका इंडो बर्मा रीजन भी आता है, एंड एक और आता है वो है आपका सुंदरबन, जिसके साथ साथ आपका निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड भी कंसिस्ट करता है। तो एक तो हो गया आपका हिमालय, वेस्टर्न घाट्स, उसके बाद आपका Indo Burma region and Sundarban, जिसके अंदर आप निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड्स को भी इंक्लूड करते हैं। इसके बाद मैं बात करूंगा बर्ड्स की। तो देखिए बर्ड्स एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं जहां पर आप मेंटेन करते हैं एक हेल्दी इकोसिस्टम को। अब इंडिया इस फेस में बहुत लकी है जहां पर वो लार्जेस्ट बर्ड स्पीशीज़ है दुनिया का। अब इंडिया अगर दुनिया का सबसे लार्जेस्ट बर्ड स्पीशीज़ है तो यहाँ पर फैक्चुअल डिटेल आपकी निकलती है कि ट्वेल्व परसेंट, ट्वेल्व परसेंट जो वर्ल्ड्स की बर्ड स्पीशीज़ है वो कहाँ से बिलोंग करती हैं? इंडिया से, और इसमें आता है भारत सबसे ऊपर। इसके बाद बात करूंगा मैं स्पीशीज़ जो कि एंडेमिक है इंडिया के, वो क्या है, कन्फाइंड किए गए हैं एक जियोग्राफिकल लिमिट्स के अंदर। वो यहाँ पर आप ये मान सकते हैं कि वो कहीं और नहीं पाए जाते हैं। मैंने आपसे पहले भी बोला था कि एंडेमिक स्पीशीज़ हम उन्हें बोलते हैं कि वो सिर्फ भारत में पाए जाएंगे, वो कहीं और नहीं पाए जाएंगे। तो फैक्ट यहाँ से निकलता है कि अगर आप एंडेमिज्म की बात करें तो इंडिया की पोजीशन टेंथ है बर्ड्स में और 69 स्पीशीज़ आपके बर्ड्स के अंदर आते हैं। फिफ्थ हैं हम रेप्टाइल्स में, जहाँ पर हमारे 156 स्पीशीज़ आते हैं, और सेवेंथ आते हैं हम एम्फीबियंस के अंदर, जिसमें हमारे 110 स्पीशीज़ काउंटेड हैं। इसके साथ मैं बात करूंगा इंडिया के आप वैरायटी स्पीशीज़ और एंडेमिक वैरायटी ऑफ पॉपुलेशन को देखकर। अब India is the home for more than 50,000 species of plant. Plant के रूप में 50,000 स्पीशीज़ अकेले इंडिया से मिलते हैं, जिसके अंदर आपके वैरायटी ऑफ एंडेमिक्स भी मिलते हैं, मतलब कुछ ऐसी वैरायटी जो कि सिर्फ भारत में पाए जाते हैं। तो इसमें जो इंडिया का रैंक है वो क्या है, टेंथ है among the plant rich countries of the world. Next मैं आपसे बात करूंगा the fact that India has a coast line of about 8000 kilometre. ये आप सभी को पता है कि हमारी कोस्ट लाइन कितनी वाइड है। अब यही चीज़ हमारे देश को क्वाइट रिच बनाती है हमारे फ्लोरल एंड फोनल डाइवर्सिटी में। जैसे कि कोरल रीफ्स की मैं बात करूं तो इंडिया की यहाँ पर बात करूं तो India is the home to nearly half of the world's aquatic plants. Obviously हमारा जो कोस्टल रीजन है वो काफ़ी बड़ा है, तो बहुत ही ऑब्वियस हो जाता है कि एक्वेटिक प्लांट्स में हम काफ़ी ऊपर आते हैं।
नेक्स्ट मैं आपसे बात करता हूँ एक ऐसी चीज़ की जो कि कैमल की स्पीशीज से रिलेटेड है, जिनका नाम है Kharai camels. Kharai camels have a special ability जहाँ पर वो स्विम कर सकते हैं सी वाटर में और फीड कर सकते हैं वो सेलाइन प्लांट्स एंड मैंग्रोव्स में भी। They have been provided special protection by government. तो मैं अगर बात करूं आपसे खराई, जिन्हें एक यूनिक ब्रीड ऑफ कैमल्स भी माना जाता है, ये स्विम भी कर सकते हैं, ये पाए जाते हैं आपके कच्छ गुजरात में। So these were the few facts related to the Indian biodiversity. कुछ फैक्चुअल चीज़ें हमें जाननी ज़रूरी हैं ताकि आपके दिमाग में एक आइडिया रहे कि आप किस तरीके से चीज़ों को देख पाते हैं। आई होप आपको सेशन पसंद आया होगा। पसंद आया तो please do like it, share करें, सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें हमारे Telegram एंड Instagram चैनल को। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। नेक्स्ट पार्ट में मिलते हैं, अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, बाय बाय।